दीदा छोर से गेन बस ही कर रहे हैं ये था एक सरवगुन समपन शॉट ये पारी इंडी का ज़ूर से आप सभी लोगों का हमें खुशी है कि आप इस कड़े मुकाबली के लिए हाजिर है दूसरे छोर से तेज गती के गेन बस को लाया गया है वील्डर है कवर पर गेन बस अपने पसंदीदा छोर से गेन बस ही कर रहे है शॉट नयाब और गेन गायब हमें एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे है कि दर्शक भी इसमें शामिल है खुशिश तो करी गैप में खेलने की लेकिन वहां फील्डर पाजी मार गए अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए ये स्पिजर्स के सामने विकराल रूप धारन कर लेते हैं अच्छी शॉट बाओ अलोग रकषात पर भूप सीजाने की ये ये शॉट गया हवा में और गैपने भी गया गेन बास वापस आते हुए ये बहुती कठिन फील्ड है गेन बासी करने के लिए गेन बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी बला तो गुमाया लेकिन जीदा फील्डर को पाया फील्डर है कवर पर गेन बास अपने पसंदीदा छोड से गेन बासी कर रहे है गैप नहीं ढूंड पाये काफी मौके गवाए हैं इन्होंने याँ पे इस पिच पर शॉट पिच गेन बासी करना काफी अच्छा विकल प्रहेगा ये हाँ बिल्कुल अच्छा संपर्क मिलेगा अच्छे दोनों ही बल्ले बास पूरी लेमे और बड़े स्कोर पर उनकी नजर कप्तान को विकेट की हाँ सक्त जरूरत खोशिश तो करी गैप में खेलने की लेकिन वहां फीड़ पासी मार गए स्पिनर को लाया गया अटैक में देखते हैं स्पिच से कितना लाग उठाते हैं गेट पर फिर छोड़ा गेट को अगी तक गेट पल्ले का प्लन होना पकी है वाई बल्ला तो घुमाया लेकिन सीधा फील्लर को पाया फील्लर है कवर पर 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 जोड़ा गेट उनका तरीक से खेलाई से गेंदबाज अपने पसंदीदा छोड़ से गेंदबाज ही कर रहे हैं यह था एक सर्वागुन संपन शॉट यह पारी इनका जरूर मनोबर उपर करेगी अब बहुत लै में नजर आ रहे हैं गैप नहीं ढूंड पाए काफी मौके गवाए हैं इन्होंने यहां पे इसे तो जड़ दिया चार रन के लिए दूसरे चोर से स्पिनर का आगमन यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेंदबाजी करने के लिए गेंदबाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी सिंगल लिया बंदेबाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं पील्डर है कवर पर गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाजी कर रहे हैं पल्ले बाज ने गेंदबाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा गेंद को पड़ा और जड़ा भी खूपसूरत स्ट्रोक दर्शक यहां बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहाद उत्साहिद आला स्ट्रोक टन टन आटन बन लेगे बीच ओ बीच इनको बैटिंग करते देखना दर्शेन यह है यह शॉट गया हवा में और क्या अपने भी गया दूसरे चोर से तेज गती के गेंद बस को लाया गया है यहां दो नाक के नीचे से एक रन जुरालिया बास बल्ले बास विशा रंज चुलाने के लिए तयार रिफते हैं रन्निंग बट्वीं दो विकट्स बहुत ही उंदा रही है दोना बल्ले बास के बीच अच्छी शाट बॉल और अच्छाट मत गूप से जबने के लिए फील्डर है कवर बट्वीं खोशिश तो करी गैप में खेलने की लेकिन वहां फील्डर बासी मार गया गेंद बास अपने पसंदीदा छोर से गेंद बास ही कर रहे हैं तेज रफ़तार बाइंके बल्ले बास को चुपना बड़ा यह स्पिदर्स के सामने विक्राव भारन कर लेते हैं यह देखो बल्ले बास का रौदर रूप उसे मालू है कि गेंद का क्या हश्र करना है हम एक रोमान चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे है कि दर्शक भीच में शामिल है शार्ट हो जबर्दास तर्शनी शार्ट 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 को लाएगा अटेक में देख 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 दूसरे चोर से स्पिनर दूसरे चोर से देज कती के गेन बस दिल्चस्प सेशन रहा है चलिए देखते हैं अगले सेशन में क्या कुछ होगा स्वागत है आप सब गेन बाजी में परिवर्तन तेज गेन बस दूसरे चोर से देज कती के गेन बस को लाया गया है के देज कती के गेन बस वापस आते हुए अमपायर ने करी सेशन की समापती बड़ा रोचा खेल रहा है खेल के इस रुमान चक सत्र में आप स्पिनर को लाया गया अटैक में देखते हैं इस पिछ से कितना लाग उठाते हैं फिल्डिंग टीम को इस कड़े मुकाबले दूसरे छोर से तेज कती के गेन बस को लाया गया है चलिए अब कप्तान ने दूसरी नहीं गेन ले लिए और अब आरे तेज कती के गेन बस हाथ अश्वास भर्यपी लेकन अमपायर ने नकारा अश्वास के पास ये बहुत ही कटन फील्ड है गेन बाजी करने के लिए गेन बास को अबनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी अच्छाप्लग शॉट खेला थेला तान लगाई लाद दूसरी की प्राप्ती होगी रणिंग बटूइं दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच ड्राइव रोकने के लिए एक्ट्रा कवर पर एक फील्डर तेनाथ किया है ये बढ़िया रणिंग अद्गुद रणिंग आद्मुश्वास बर्यपी लेकन अमपायर ने न कारा ये तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में अमाल का शॉट दो रन बिल सकते हैं रणिंग बटूइन दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच बल्ले बाज देजी से और असानी से मिले दो रन रनिंग बिटूइन दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच केस गदी के गेन बाज वापस आते हुए गेन बाज ने टीप एक्ट्रो कवर पर भी एक फील्डर लगा है गेन बाज बाज बदले बाज जॉट के अच अंपायर ने बेल्स हटा दी हैं और हम मिलेंगे आपसे अगले सत्र में अंपायर ने के अपायर ने बाज़ एक्ट्रो के वाभ गापसे वापसे आते हैं झाल